दोस्तों battleground mobile india जो है आज प्री रजिस्ट्रेशन के लिए Google Play Store पे आ चुका है। आपको बता दूं कि ये Indian version PUBG mobile game है जो कि free to play battle royale formula पे काम करता है। इस गेम को जो है South Korean कंपनी ने जो है डेवलप किया है जिसका नाम है Krafton. दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि आप अगर इस गेम को प्री रजिस्टर करते हैं तो आपको जो है कुछ एक्स्ट्रा रिवॉर्ड्स भी मिलेंगे, जिसमें आपको जो है रिकॉन का जो है मास्क, रिकॉन का आउटफिट और इन गेम करेंसी मिलेगा, जिससे आप games में कुछ भी चीज़ों को परचेज कर सकते हो। तो अगर आपको प्री रजिस्टर करना है तो इसका जो है इजी सिंपल स्टेप है, जिसमें आपको जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। वहाँ से आप जो है अगर क्लिक करते हो तो आपको डायरेक्टली वो ब्राउज़र के थ्रू प्ले स्टोर पे लेकर जाएगा, जहाँ पे आपको जो है battleground mobile india का जो है प्री रजिस्टर पेज होगा, जहाँ पे आप जो है प्री रजिस्टर पे क्लिक करके इसे इजीली रजिस्टर कर सकते हो और जब भी गेम आपको मिलेगा तब आप इसे इंस्टॉल करके खेल सकते हो। दोस्तों फिलहाल जो है एंड्रॉयड यूज़र्स ही इस गेम को जो है Google Play Store से प्री रजिस्टर कर सकते हैं। आने वाले समय में iOS पे भी जो है इसका प्री रजिस्ट्रेशन जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। आपको बता दूं कि जो pubg mobile game था उसको लास्ट ईयर सितंबर में जो है इंडिया में बैन कर दिया गया था। उसके बाद जो है Krafton की कंपनी इस गेम पे कई दिनों से जो है काम कर रही थी। अब जो है फाइनली इस गेम को इंडिया में लॉन्च कर दिया गया है, यानी प्री रजिस्टर जो है इस गेम का स्टार्ट हो चुका है। आपको बता दूं कि इसमें जो है कंपनी ने कुछ चेंजेस भी किए हैं, जैसे कि अगर आप 18 साल से कम है तो आपको जो है लिमिटेड टाइम के लिए इस गेम में खेलने को मिलेगा। उसके बाद आपको जो है सेवन थाउजेंड रुपीज़ के ऊपर जो है आप इसमें कुछ भी चीज़ों को परचेस नहीं कर सकते। आपको बता दूं कि मैप की बात की जाए तो फ़िलहाल तीन मैप जो है कंफर्म दिखाई दे रहे हैं, जिसमें आपको इरेंगल और मीरामार तो मिलेगा ही, इसके अलावा आपको इसमें जो है शैनॉक मैप भी देखने मिलेगा। हो सकता है आपको और भी मैप देखने मिले, ये तो आपको गेम आने के बाद ही पता चलेगा। तो दोस्तों अगर आपको ये गेम खेलना है और टूर्नामेंट में अगर पार्टिसिपेट करना है तो इस गेम के डेवलपर ने ये भी बताया कि आपको इसमें जो है ई स्पोर्ट्स पे कई सारे टूर्नामेंट भी लॉन्च किए जाएंगे, जिसमें आप जो है टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करके बड़े प्राइस पूल को भी जीत सकते हो। तो दोस्तों रजिस्टर कर लीजिए और इस गेम को जैसे ही अवेलेबल होता है आप जो है खेल सकते हो। आपको मैंने जो है प्रोसीजर बता दिया है। तो दोस्तों आज का इन्फॉर्मेशनल वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले और ऐसे वीडियो के लिए आप हमारे चैनल ADTech को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you for the watching friends.